नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। तो साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो साथियों, RRB NTPC के एग्जाम डेट के शेड्यूल के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं कि यानी कि आपको पता है कि देखिएगा आपके थर्ड फेज़ का एग्जाम कब होने वाला है, इसके बारे में डिस्कस करूंगा। फोर्थ फेज़ का एग्जाम कब होने वाला है और फिफ्थ का एग्जाम कब होने वाला है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट गाइड के साथ यानी सजेस्ट यानी कि जानकारी देने वाला हूँ। सो आप सभी इसमें इतना ही कहना चाहूँगा, वीडियो के साथ एंड तक बनी रहिएगा अगर आप यानी कि RRB NTPC exam के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, जिससे कि मैं जब भी वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे देखिए कि आपके RRB NTPC के एग्जाम शेड्यूल के बारे में देखिए जान लेते हैं। यानी कि पहले जानते हैं सबसे पहले फर्स्ट फेज का एग्जाम कब से कब तक कब तक कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। देखिएगा आपके फर्स्ट फेज के एग्जाम के बारे में बताना चाहूँगा, फर्स्ट फेज। ठीक है, पहले मैं आपको फेज फर्स्ट के बारे में बता दे रहा हूँ, उसके बाद आगे यानी नंबर वाइज नंबर चलते रहेंगे। ठीक है, पहले आपको कंप्लीट डिटेल बता देता हूँ, वीडियो के साथ बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो एंड तक बने रहें। ठीक है, पहले फेज के बारे में डिस्कस कर लूँ तो देखिए पहले फेज में आपको पता है कि आपका एग्जाम यानी कि अट्ठाईस दिसंबर से लेके और तेरह जनवरी के सन दो हज़ार इक्कीस तक आपका एग्जाम चला है। ठीक है, अब चलने वाला है, मतलब कुछ दिन बाकी हैं जिसमें चाहिए आपके चलने वाला है। ठीक है, अब देखिएगा मैं बताना चाहूँगा इसके एडमिट कार्ड के बारे में आपको बताऊँगा, साथ ही सिटी इंटीमेशन यानी कि सिटी आप कब से चेक कर पाएंगे। ठीक है, आपको पता है कि इसके सिटी इंटीमेशन के बारे में बताऊँ, सिटी इंटीमेशन जो आप चेक कर पाए थे यानी एग्जाम डेट से फोर डेज यानी कि टेन डेज पहले, यानी कि मान लो आपका अट्ठाईस को एग्जाम था, अट्ठाईस को, तो आप कितने तारीख को कर पाए थे, यानी कि अठारह तारीख यानी कि अठारह दिसंबर को आप अपना सिटी इंटीमेशन जो है चेक कर पाए थे। ठीक है, यानी कि इस प्रकार से आप अपना एडमिट कार्ड और एडमिट कार्ड के बारे में बताना चाहूँगा। एडमिट कार्ड जो है मान लो आपका अट्ठाईस तारीख को एग्जाम था, एग्जाम से इसमें फोर डेज माइनस कर दीजिए, यानी कि ट्वेंटी फोर को आपका यानी कि एडमिट कार्ड जो है इशू कर दिया गया था। ठीक है, जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम ट्वेंटी एट दिसंबर को था वो अपना एडमिट कार्ड जो है यानी कि ट्वेंटी फोर दिसंबर को उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया था। ठीक है, अब देखिएगा जान लेते हैं कि पहले फेज में कितने कैंडिडेट ने यानी एग्जाम दिया, इसके बारे में बताना चाहूँगा। तो देखिए पहले फेज में जो है तेईस लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था, यानी कि ट्वेंटी थ्री लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था, जिसमें कि मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिएगा आपको पता है कि पहले फेज़ के बारे में मैं देखिए आप, मैंने अभी आपको बताया कि आपका अट्ठाईस दिसंबर से लेके और तेरह दिसंबर के बीच आपका एग्जाम चलने वाला है। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे यानी कि ड्यूरेशन कितना है, पंद्रह डेज। ठीक है, यानी कि फिफ्टीन डेज इसमें रखा गया ड्यूरेशन टाइमिंग। तो मैं आपको बताना चाहूँगा फेज़ फर्स्ट का जो एग्जाम है जो आपका पंद्रह दिन चला है। ठीक है, जिसमें कि आपको पता है तेईस लाख कैंडिडेट ने एग्जाम देने देने वाले हैं इसमें। और देखिएगा मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें टोटल और यानी कि टोटल यानी कि एग्जाम कैंडिडेट की बात करूँ तो एक लाख छब्बीस हज़ार सॉरी एक करोड़ और पच्चीस लाख कैंडिडेट या छब्बीस लाख कैंडिडेट के आसपास इस मतलब इसमें है, एक करोड़ पच्चीस छब्बीस लाख के आसपास हैं। तो ये एक एग्जाम के बारे में बताना चाहूँगा, एग्जाम जो है ये पाँच फेज में कंडक्ट होने वाला है, ठीक है। क्योंकि फर्स्ट फेज में आपके कितने कैंडिडेट यानी कि सिलेक्ट किए गए, तेईस लाख, ठीक है। और सेकंड में जो सिलेक्ट किए गए हैं वो करे गए हैं कितने, यानी कि ट्वेंटी सेवन लाख, ठीक है। आप मतलब एवरेज में आपको लगा के चलता हूँ कि एवरेज अगर पर फेज के हिसाब से बताया जाए, एक फेज में आपके फिफ्टीन यानी ट्वेंटी फाइव लाख यानी कि कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है। अब देखिएगा थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं फेज़ टू के बारे में। तो देखिएगा फेज़ टू का जो यानी कि एग्जाम शेड्यूल रखा गया है, जैसे कि आप सभी को पता चल ही गया होगा कि आपका यानी कि कब है एग्जाम, अगर है तो फेज़ टू में, ठीक है। अगर नहीं है तो देखिए आगे देख लेते हैं। आपको पता है कि यानी कि टू डेज़ का गैप दिया गया था, यानी कि टू डेज़ का गैप दिया गया था, जिसके बाद ही आपका मतलब यानी कि जैसे फर्स्ट फेज का एग्जाम खत्म हुआ उसके बाद टू डेज़ का गैप, ठीक है। अब देखिएगा टू डेज़ का गैप दिया तो उसमें आपको पता है कि यानी कि एग्जाम जो है यानी कि यानी कि सेकंड फेज़ का जो एग्जाम है वो आपका कितने से यानी कि सोलह जनवरी से लेके और तीस जनवरी तक आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, ठीक है, सेकंड फेज का एग्जाम, ठीक है भाइयों। यानी कि सोलह जनवरी से लेके तीस जनवरी सन दो हज़ार इक्कीस तक आपका एग्जाम चलने वाला है। अब देखिएगा इसके एडमिट कार्ड के बारे में, देखिए सिटी इंटीमेशन जो है इसके एग्जाम से यानी कि यानी कि दस दिन पहले आपके आ चुके हैं। जैसे कि मान लो किसी का सोलह तारीख को एग्जाम है तो उसका दस दिन पहले यानी कि छः छः जनवरी को ही उनका आ गया होगा, ठीक है। अब देखिएगा एडमिट कार्ड के बारे में बताना चाहूँगा। एडमिट कार्ड अगर मान लो किसी का एग्जाम यानी कि सोलह तारीख से है तो एडमिट कार्ड कब आगे होंगे उनके, यानी कि आपके बारह तारीख को आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, ठीक है भाइयों, जिनका एग्जाम सोलह तारीख से स्टार्ट है, ठीक है। अब देखिएगा मैंने अभी आपको बता दिया यानी कि सेकंड फेज में आपके ट्वेंटी, अभी पहले ही बता दिया था ट्वेंटी सेवन लाख कैंडिडेट इसमें सेकंड फेज में एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। अब देखिएगा थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं, उसके बाद आपको पता है टू डेज़ का फिर यानी कि यानी अब जान लेते हैं थर्ड फेज के बारे में, ठीक है। यानी कि विद ऑफिशियल आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये नहीं कि मतलब कुछ गलत बता रहा हूँ, बिल्कुल वीडियो के साथ एंड तक बने रहेंगे तो आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। अब जान लेते हैं आपके थर्ड फेज के एग्जाम के बारे में। तो देखिए यार देख सकते हैं यहाँ पे आप थर्ड थर्ड फेज के एग्जाम के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए थर्ड फेज का एग्जाम भी आपके जिसमें कि आपका देखिए टाइमिंग जो रहने वाला है थर्ड फेज के एग्जाम में वो आपका रहने वाला है सेकंड ऑफ फरवरी से लेके सेकंड फरवरी से लेके आपका जो एग्जाम चलने वाला है सेवनटीन फरवरी यानी कि सत्रह फरवरी तक आपका एग्जाम चलने वाला है, यानी कि दो फरवरी से लेके सत्रह फरवरी सन दो हज़ार इक्कीस तक आपका एग्जाम चलने वाला है थर्ड फेज का एग्जाम, ठीक है भाइयों। अब देखिए आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा ये आपका एग्जाम चलने वाला है सेकंड फेज का, थर्ड फेज का, ठीक है। अब देखिएगा मैं बताना चाहूँगा सिटी इंटीमेशन आप कब से चेक कर पाएंगे। सिटी इंटीमेशन तो देखिए सिटी इंटीमेशन एग्जाम से टेन डेज पहले यानी कि आप लगा सकते हैं, अगर आपको दो दो फरवरी को आपका एग्जाम है तो आप ट्वेंटी टू यानी कि आप ट्वेंटी टू से या ट्वेंटी थ्री यानी कि जनवरी से आप इसका यानी सिटी इंटीमेशन चेक कर पाएंगे, यानी कि ट्वेंटी थ्री जनवरी से आप अपना सिटी इंटीमेशन आराम से चेक कर पाएंगे, ठीक है भाइयों। अब देखिएगा बता लेते हैं इसके एडमिट कार्ड के बारे में। तो एडमिट कार्ड के बारे में बताना चाहूँगा, एडमिट कार्ड देखिएगा आप डाउनलोड जो कर पाएंगे वो आप ट्वेंटी नाइन जनवरी से आप इसका यानी कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे थर्ड फेज का, ठीक है, ट्वेंटी नाइन जनवरी, ठीक है, ट्वेंटी नाइन जनवरी से आप अपना यानी कि एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर पाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है।
एवरेज स्टूडेंट की बात करूँ थर्ड पेड में कितने कैंडिडेट देने एग्जाम देने वाले हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा फिफ्टीन यानी फिफ्टीन लाख कैंडिडेट इसमें ट्वेंटी फिफ्थ यानी कि ट्वेंटी फाइव लाख कैंडिडेट्स में एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है भाई। अब देखिएगा आप यानी थर्ड फेज का मुझे लगता है डाउट क्लियर हो चुका होगा। अब यानी कि आपको ऐसे सेम प्रोसेस वही रहेगा, अब यानी कि पहले से जो चल रहा है प्रोसेस वही रहने वाला है, ठीक है। सेम इसमें भी यानी कि मान लो फोर्थ फेज में भी टू डेज़ का गैप लिया जाएगा, यानी कि आपको पता है यानी कि आपको सत्रह फरवरी को आपका जैसे थर्ड फेज का एग्जाम खत्म होगा उसके बाद टू टू डेज़ का गैप लिया जाएगा, यानी कि टू डेज़ का कब जब गैप लिया जाएगा तो वो आपकी डेट कितनी हो जाएगी, यानी कि नाइनटीन फरवरी, ठीक है, उन्नीस फरवरी आपकी एग्जाम डेट हो जाएगी। अब देखिएगा यानी कि आपका जो एग्जाम के बारे में बताना चाहूँगा, यानी कि फोर्थ फेज के एग्जाम की वो आपका एग्जाम चलने यानी कि फोर्थ फेज का जो एग्जाम चलने वाला है वो आपका नाइनटीन फरवरी से लेके आपका एग्जाम चलने वाला है फिफ्थ ऑफ मार्च, यानी कि फिफ्थ मार्च तक आपका एग्जाम चलने वाला है। नाइनटीन फरवरी से लेके fifth of March two thousand twenty one तक आपका एग्जाम चलने वाला है, ठीक है भाइयों, यानी कि फोर्थ फेज के बारे में। अब देखिए इसके एग्जाम सिटी सिटी इंटीमेशन के बारे में जान लेते हैं कि आपका सिटी इंटीमेशन आप कब से चेक कर पाएंगे। तो देखिएगा सिटी इंटीमेशन के बारे में बताना चाहूँगा, वो आपके एग्जाम डेट से यानी कि टेन डेज पहले, यानी कि डेट के बारे में बताऊँ तो नाइन्थ ऑफ फरवरी से आप अपना यानी कि सिटी इंटीमेशन चेक कर पाएंगे नाइन्थ ऑफ फरवरी से, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, देखिए आपके एडमिट कार्ड कब से आ जाएंगे। एडमिट कार्ड यानी कि फोर्थ फेज के बारे में एडमिट कार्ड के बारे में डिस्कस करूं तो आपका देखिए फिफ्टीन फरवरी यानी कि फिफ्टीन फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी को आपका यानी एडमिट कार्ड आ जाएगा फोर्थ फेज वालों का, ठीक है। कोई भी चिंता करने वाली बात नहीं है, आप अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिएगा, कोई भी टेंशन ना लीजिए, ठीक है। अब देखिएगा फिफ्थ फेज के बारे में जानना चाहूँगा, यानी कि पर यानी कि फेज में आपको बता रहे हैं ट्वेंटी फाइव लाख कैंडिडेट एग्जाम दे रहे हैं, तो उस उस हिसाब से मैंने यानी कि शेड्यूल जो है बनाया है आप सभी के सामने, यानी कि एक यानी कि चार फेज में मान लो चार फेज हैं तो यानी कि एक करोड़ पच्चीस लाख कैंडिडेट छब्बीस लाख कैंडिडेट एग्जाम देने वाले हैं, तो आप उसी हिसाब से लगा सकते हैं पर फेज में आपका एग्जाम जो चलने वाला है वो पच्चीस लाख कैंडिडेट एग्जाम दे रहे हैं, तो एग्जाम ये फिफ्थ फेज में होगा, ठीक है। अब देखिएगा बता लेते हैं फिफ्थ फेज के बारे में। आपके फिफ्थ फेज के बारे में देखिए सेम वही प्रोसेस, यानी फोर्थ फेज का जब एग्जाम खत्म होगा तो टू डेज़ का गैप लिया जाएगा, जैसे ही टू डेज़ का गैप लिया जाएगा जैसे ही जो आपकी डेट हो जाएगी वो आपकी हो जाएगी क्या, यानी कि सेवन्थ ऑफ मार्च, यानी कि सात मार्च से आपका एग्जाम यानी कि चलने वाला है सात मार्च, ठीक है। सात मार्च से आपका एग्जाम चले जाए वो बाईस बाईस मार्च तक, यानी कि ये देख सकते हैं आप सेवन्थ ऑफ मार्च से लेकर ट्वेंटी टू मार्च तक आपका एग्जाम चलने वाला है, ठीक है। फिफ्थ फेज का यानी कि फिफ्थ फेज का आपको एग्जाम के बारे में बता रहा हूँ। अब देखिएगा मान ले जान लेते हैं इसके फिफ्थ फेज के आपके एडमिट कार्ड कब यानी सिटी इंटीमेशन आप कब से चेक कर पाएंगे, इसके बारे में बताना चाहूँगा। सिटी इंटीमेशन जो आप चेक कर पाएंगे वो आप कर पाएंगे फिफ्टीन ऑफ मार्च, यानी कि एग्जाम से टेन डेज पहले, यानी कि टेन डेज पहले आप एग्जाम से टेन डेज यानी एग्जाम से टेन डेज पहले आप कर पाएंगे सिटी इंटीमेशन चेक। तो यानी कि उसकी जो डेट रहने वाली है वो आपकी रहने वाली है क्या, ट्वेंटी फाइव मार्च, यानी कि twenty sorry twenty five February, twenty five February यानी टू थाउजेंड ट्वेंटी से आप अपना यानी कि यानी कि सिटी इंटीमेशन जो है चेक कर पाएंगे, ठीक है भाइयों। अब देखिएगा मैं बताना चाहूँगा इसके यानी कि फिफ्थ पेज के बारे में कि आपका एडमिट कार्ड कब से इशू कर दिया जाएगा, एडमिट कार्ड के बारे में, ठीक है। एडमिट कार्ड के बारे में बताऊँ तो आपका एडमिट कार्ड जो है थर्ड मार्च से आपका एडमिट कार्ड यानी कि रिलीज कर दिया जाएगा, यानी कि थर्ड मार्च को आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा फिफ्थ मार्च वालों का, ठीक है। अब देखिएगा मैंने आपको बता दिया कि पर यानी कि फेज वाइज बता दिया, ऑल जिन जितने भी फेज थे सारे बता दिए, यानी कि पहले फर्स्ट फेज में कितने कैंडिडेट ने एग्जाम देने वाले हैं, क्या है, कंप्लीट डिटेल मैंने आपको दे दी, ठीक है।
जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यानी कि टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट की बात करें तो एक करोड़ पच्चीस लाख कैंडिडेट के आसपास इसमें फॉर्म यानी कि भरे गए हैं। एक करोड़ पच्चीस lakh one point two two six lakh के आसपास यानी कि इसमें कैंडिडेट ने एग्जाम देने वाले हैं, यानी कि ऑल फेज यानी कि RRB NTPC में one point two six lakh candidate के आसपास इसमें यानी कि एग्जाम देने वाले हैं, जिसमें कि आप सभी पता, आप सभी कैंडिडेट को भी पता होगा, ठीक है। तो पर फेज के बारे में बताऊं तो पर फेज में आपका ट्वेंटी फाइव लाख एवरेज मान लीजिए, ट्वेंटी फाइव लाख पर यानी कि एवरेज मान लीजिए, ठीक है, यानी कि हर वामी फेज में आपका twenty five lakh candidate exam देने वाले हैं, ठीक है। उसी हिसाब से आपका जो एग्जाम है वो फिफ्थ फेज यानी कि पांच फेजों में आपका एग्जाम कंडक्ट कराने वाला है, जो कि हर फेज में आपके पच्चीस लाख कैंडिडेट के आसपास रहने वाले हैं, ठीक है। आई होप कि आपके ऑल डाउट जो है वो क्लियर हो चुके होंगे, यानी कि एग्जाम डेट के शेड्यूल को लेके कि आपका एग्जाम यानी किसी भी कैंडिडेट को ये मतलब कंफ्यूजन नहीं रहा होगा कि मतलब किसी कैंडिडेट का एग्जाम कब है, फिफ्थ फेज वालों का कब होगा, फोर्थ फेज वालों का और थर्ड फेज वालों का, ठीक है। मैं बता रहा हूँ आपको यानी कि एग्जाम जो है आपका ट्वेंटी टू मार्च को आपका खत्म हो जाएगा, यानी कि यानी कि आपको बता दिया यानी कि फिफ्थ में यानी कि फिफ्थ फेज में जो आपका एग्जाम होगा उसका आपका twenty two March two thousand twenty one को आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, ठीक है भाइयों। आप देखिएगा मेरे हिसाब से आपके सारी जानकारी मैंने दे दी कि, कि थर्ड फेज का एग्जाम कब से होगा, फिफ्थ फोर्थ फेज का, फिफ्थ फेज का। तो आपसे मैं कहना चाहूँगा अभी अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिएगा, अभी आप काफ़ी टाइम है, अगर आप अब भी कुछ करना चाहते हैं तो अभी भी अपना दिन रात एक कर दीजिएगा, अभी भी अच्छा खासा टाइमिंग मिलने वाला है आप सभी के लिए। जिनका एग्जाम अभी नहीं है वो अपना अभी से प्रिपरेशन में जारी रहें, ये नहीं कि मतलब थोड़ा स्टॉप नहीं करें, बिल्कुल भी अभी एकदम से लग जाएँ, क्योंकि भाइयों अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप में कितनी वो है एनर्जी, ठीक है। तो बस दोस्तों इतनी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के देने वाला था। मेरे हिसाब से आप अपना प्रिपरेशन को जारी जरूर रखिएगा, ठीक है। आई होप कि आपको ऑल डाउट्स जो आपको क्लियर हो चुके होंगे। अगर आपके ऑल डाउट्स क्लियर हो गए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन रह गया तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है भाइयों। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल पर बने रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, जिससे कि मैं जब भी वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। थैंक यू दोस्तों, हैव ए गुड डे।